Welcome students, आप लोगों के क्लास 12th में आने वाले matrimonials जिसमें आपके वांटेड Bride और वांटेड groom यानी वर चाहिए वधु चाहिए का शानदार हमने आज वीडियो प्रिपेयर किया है। क्वेश्चन कोई सा भी आ जाए, 10 तरीके के क्वेश्चन आ जाए, लेकिन जो ट्रिक हमने आपके लिए बनाई है पूछेगा तो वही कि Bride चाहिए या groom चाहिए। अब ज़्यादा से ज़्यादा वो कुछ दे देगा कि कौन सी कास्ट का चाहिए या ये इतनी पढ़ाई हो उतनी पढ़ाई हो, बाकी बात तो यही आएगी, यानी टॉपिक यही रहेगा। क्वेश्चन हजार तरीके के बना दे वो, इससे में दिक्कत नहीं है। ये हमने आपके दो बनाए हैं, वांटेड Bride और वांटेड groom, लेकिन एक लाइन आपको चेंज करनी है, वो भी ऊपर नीचे करनी है, नया कुछ नहीं लिखना है। और ये आप लिख दोगे पक्के आपके मार्क्स है। मान लीजिए आपके आया क्वेश्चन कि आप एक एडवर्टाइजमेंट प्रिपेयर कीजिए, Matrimonials जिसको बोलते हैं, वैवाहिक की। आपको you are in search of bride और a girl for your elder brother, यानी आप आपके बड़े भाई के लिए एक लड़की की तलाश में हैं, ठीक है। तो एक आप एडवर्टाइजमेंट प्रिपेयर कीजिए, तो ये आपने बनाया। ऐसे ही दे देगा कि आपको एक बॉय के सर्च में है, एक लड़के की सर्च में है, आपकी लड़की है, तो फिर ये बनाना है। कुल मिलाकर क्वेश्चन कोई सा भी दे, हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो कैपिटल लेटर में मान लीजिए आपको Bride चाहिए तो आप यहाँ लिख देंगे वांटेड Bride, और यहाँ पर वांटेड Bride लिखने के बाद में आप यहाँ पर कैपिटल में वापस वांटेड लिख दें। अब ये लाइन देखना, a beautiful slim homely girl from a decent family, common line है पूरी, कोई सा भी आ जाए। जहां पर वांटेड Bride यानी दुल्हन चाहिए, वधु चाहिए, वहां ये लाइन सुंदर स्लिम होमली गर्ल, कोई भी नहीं लिखेगा कि मुझे सुंदर नहीं चाहिए, मोटी चाहिए, काम नहीं करने वाली चाहिए। सब यही चाहेंगे कि उन्हें सुंदर मिले, पतली दुबली मिले, घरेलू लड़की मिले और अच्छे खानदान की मिले। कोई भी नहीं चाहेगा कि हमें गुंडे बदमाशों की लड़की दीजिए, सब यही चाहेंगे एक डिसेंट फैमिली की मिले। तो ठीक है, ये तो हो गया कॉमन। अब ये 4 के बाद में ये आपके यहाँ पर ये लिखा मिलेगा फेयर स्मार्ट हैंडसम आंशिक मांगलिक शर्मा बॉय। अब ज़्यादा से ज़्यादा ये लाइन आप के वो दे वहाँ पर चेंज हो सकती है कि आंशिक मांगलिक ना दे, मांगलिक दे दे, वो उसमें दे दे, तो अगर नहीं दे तो सेम रख सकते हैं। शर्मा की जगह वो वर्मा दे दे और कोई गुप्ता दे दे, मल्होत्रा दे दे, तो आप वो लिख देना। और bride wanted bride, bride चाहिए किसके लिए, लड़के के लिए, ठीक है, तो बॉय आएगा। उम्र वो दे दे तो बहुत अच्छा, नहीं तो आप आपके हिसाब से 27, 26, 25 जो भी लिखें। ये उसकी हाइट है 5 फीट 9 इंच, पढ़ाई लिखाई वो पेपर में दे दे आपके क्वेश्चन में तो ठीक, नहीं तो अपनी तरफ से MBA, teacher, doctor कुछ भी लिख दो। मैंने MBA लिख दिया।
इनकम वो वहाँ दे दे तो बहुत अच्छा, नहीं तो हमने 10 लाख पर एनम यानी कि एक साल के 10 लाख। कास्ट नो बार, मान लीजिए अगर आपको किसी भी जाति की लड़की से शादी करनी है तो कास्ट नो बार लिख दे, या फिर यहाँ पर आप सेम कास्ट लिख दे, हमारी जाति की चाहिए, या कास्ट नो बार यानी जाति बंधन नहीं है। कॉन्टेक्ट आप काल्पनिक लिख दें। Send biodata and recent photograph to MK Sharma, वो उसमें एड्रेस दे तो ठीक, नहीं तो काल्पनिक लिख दिया 2B12 Talwandi Kota. ये पिन कोड और ईमेल हमने कोई भी आपकी तरफ से लिख दिया काल्पनिक, ठीक है। अब वांटेड groom में इसमें और इसमें कुछ भी अंतर नहीं है, ध्यान देना, यही एक याद करना है। ये तो इसकी हम इसको याद कर लेंगे, इसकी कॉपी ही ये है, कुल मिलाकर ये है। देखिए वांटेड, अब यहाँ पर groom चाहिए यानी कि आपके पास क्या है, आपके पास है लड़की। अब आपको groom चाहिए यानी लड़का चाहिए, जो आपके पास होता है उसकी आप एज भी लिख देते हैं, उसकी हाइट भी लिख देते हैं। जो आपके पास नहीं होता है, जैसे यहाँ पर लड़का चाहिए तो उसकी आपको पता थोड़ी है ना है कि वो कितनी उम्र का है, उसकी हाइट कितनी है। तो हम तो जो हमारे पास है, जैसे यहाँ पर आपके पास में वांटेड Bride है यानी वधु चाहिए, तो आपके पास लड़का हुआ तो आपने लड़के की एज लिख दी, हाइट लिख दी, पढ़ाई लिखाई लिख दी, कितना कमाता है लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या चाहिए, उल्टा सीधा हो गया, वांटेड लिखेंगे, जो चीज चाहिए, जो आपको चाहिए पहले उसकी पूरी यहाँ पर आपको विशेषता लिखनी होती है। जैसे यहाँ वधु चाहिए तो ऊपर क्या लिखेंगे, लड़की की लिखेंगे, सुंदर, पतली दुबली, ये सारी चीजें। अब यहाँ क्या चाहिए हमें, क्या चाहिए, groom यानी दूल्हा चाहिए, वर चाहिए, तो यहाँ पर किसकी लिखेंगे, लड़के की। अब लड़के की लिखेंगे तो ये जो हमने 4 के बाद में ये यहाँ से लाइन लिख रखी है, यहाँ पर गौर कीजिए, ये पूरी लाइन उठा लीजिए आप, देखिए वांटेड, ये यहाँ पर handsome, fair, handsome, smart, Sharma boy, self business अपनी तरफ से लिख दिया, और गवर्नमेंट जॉब जो भी करता हो, 4, अब 4 के बाद में लड़की की लिख दी, groom वाले में लड़की की नीचे लिख दी है, ऊपर इसमें तो ऊपर आएगी, देखना ये जो यहाँ पर ध्यान से देखना, Bride चाहिए, क्या चाहिए, Bride, यहाँ पर है लड़की, तो लड़की चाहिए तो आपको लड़की चाहिए तो लड़की की ऊपर लिखनी है, लड़का चाहिए तो लड़के की ऊपर लिखनी है, ठीक है। और सेकंड नंबर पे जिसके लिए चाहिए, यहाँ किसके लिए चाहिए, लड़की, लड़के के लिए, तो यहाँ लड़के की विशेषता आ जाएगी। यहाँ पर आपको वर चाहिए, वर चाहिए किसके लिए चाहिए आपको वर, आपके लड़की के लिए, तो सेकंड नंबर पे लड़की की आ जाएगी। बस सीधी सी बात मैं फिर समझा देता हूँ, लड़की चाहिए, यहाँ पर फीमेल चाहिए, ध्यान देना फीमेल चाहिए तो ऊपर फीमेल की ही लाइन आएगी।
groom लड़का होता है, मेल होता है, तो ऊपर मेल की लाइन आएगी। अब जब फीमेल आ गई तो सेकंड नंबर पर फिर आपको मेल की लिखनी है। यहाँ पर मेल आ गया तो सेकंड नंबर पर फीमेल की लिखनी है, ये गौर कर लेना। बस ये फर्स्ट नंबर पे ये मेल की आ गई और सेकंड नंबर पर आपके फीमेल की आ गई। अब आप गौर करना, wanted handsome smart Sharma boy sale business हो गया। 4 ब्यूटीफुल, ये देखना, ये लड़की चाहिए थी तो ऊपर रही ब्यूटीफुल, ये beautiful, slim slim homely girl. अब कुकिंग एक्सपर्ट हमने अपनी तरफ से जोड़ दिया। अब लड़की क्या करती है, MA BEd है, क्योंकि अभी अपने पास कौन है, लड़की है, तो जो अपने पास होता है उसकी हमें विशेषता लिखनी होती है। MA BEd 25 साल की, 5 फुट 3 इंच, फ्रॉम डिसेंट फैमिली, ये आ गया सब from decent family. Contact number ये लिख दिया, बायोडेटा लिख दिया, फोटोग्राफ लिख दिया और ये एड्रेस आपने लिख दिया और ईमेल भी आपने लिख दिया। तो कुल मिलाकर ये एक हमने याद किया, इसी से दूसरा बना लिया, ऐसे कितने भी आ जाएं। बस आपको क्या करना है, ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि लड़की का है तो ऊपर लड़की की पूरी आपको लिखनी है, कौन सी लड़की आपको चाहिए, और लड़का आपके पास है तो लड़के की पूरी आप जो भी उसकी जानकारी है लिख दीजिए। हैंडसम है, स्मार्ट है, कितना पढ़ा लिखा है, कितना कमाता है। ऐसे ही आपको लड़का चाहिए तो आप पहले लड़के की लिख दीजिए, लड़का चाहिए कि आपको ये आपको यहाँ लड़का चाहिए तो लड़का कौन सा चाहिए, हैंडसम स्मार्ट ये जो भी है, और आपके पास क्या है, लड़की है, तो लड़की की पूरी विशेषता लिख दीजिए, आप कैसी है, कितनी पढ़ी लिखी है। जो हमारे पास होता है उसकी पूरी जानकारी हमें लिखनी होती है, और जो नहीं होता है उसका हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि हमें ऐसा चाहिए। बाकी कॉन्टैक्ट, एड्रेस, बायोडेटा वो सब कॉमन होते हैं, ठीक है। तो ये हमने आप लोगों के लिए बनाया है, कॉमन है, ऐसे ही हम आपके लिए कंटिन्यू बनाएंगे। पहले भी हमने वीडियोस बनाए हुए हैं, ऐसे ही वीडियोस के लिए आप अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को भी ज़रूर लाइक शेयर कीजिए। Thank you.